लास्ट है जो की फोर है यहां पे गिवन हिस्टोग्राम शोज द नंबर ओव लिट्रेट फीमेल इन एस ग्रूप और तेन तो फोर्टी यहां पे दिया है तो ग्राफ को पहले रीड करते हैं यहां पे हमें दिया है नंबर ओफ फीमेल और 100-200 बैसिकली एक सेंटीमीटर अग दिया है तो अगर आप डिवाइट करेंगे इसको तो 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 तो इस तरीके से हमने इसको कर दिया मतलब एक से यह तो हंडिड है और यह 55 का गैप चल दे है अब कुशन सॉल्व करते हैं पहले कुशन है पहले कुशन है वाट कैन बी टाइटल अप इस हिस्टोग्र सॉल्वा इस का गाऀय कि हम Фjak को आंप तो यह था हमारे फिरस्ट कोशन का आशों को इसा तरीके से जो सेटेट कोसिए यह है यह बी है second question अगर आप read करेंगे तो उन्हेंने पूछा है write the classes along the x axis assuming all classes are equal read तो जैसे कि मैंने आपको बताया है यहाँ पे इन्होंने 10 से 40 के बीच में बताया है तो यह 10 से 15 15 से 20 20 से 25 इस तरीके से यह जो हो जाएगा इसका x axis का विग तो यहाँ पे लिखो 10 से 30 30 से 35 and 35 से हमारा होता है 40 तो इस तरीके से second question भी हो गया second question third में इन्होंने पूछा है write the scale for y axis तो मैंने बताया था आपको scale जो है y axis का क्या हो जाएगा 1 cm equals to 100 female तो यहाँ पे लिखो c का answer 1 cm equals to 100 female ठीक है तो यह हो गया यहाँ पे c का answer ठीक है D में हो जाएगा D का answer देखो D में क्या पूछा है इन्होंने question what is the class width class की width क्या है यहाँ पे इन्हों का कहने का मतलब है यह 10 से 15 हुआ ना तो width कितनी है 5 years की है तो यहाँ पे लिखो 5 years E में क्या पूछा है इन्होंने which age group has the most literate female तो कौन से age की जो है महिलाएं जादा पढ़ी लिखी है तो जब आप देखेंगे यहाँ से 10 से 15 है 10 से 15 15 से 20 20 से 25 देखो यह सबसे उपर ग्राफ गया है तो इसका मतलब है 20 से 25 age group की जो महिलाएं हैं वो जादा पढ़ी लिखी है F का answer देखेंगे हम 35 तो इसका मतलब है 30 और 40 तो 35 से 40 की बीच में जो है यह हो जाएगा हमारा age group जिसमें महिलाएं कमपरडी लिखी है तो यहीं पर हमारा जो यह 18 है वो खतम होता है 5 कुशन भी है इसमें कुशन नमर 5 देख लेते हैं यहाँ पर The histogram given below shows the mark obtained by 38 students of class 8 in class test Construct a simple frequency distribution table तो इसमें हमें यह टेबल बताना एक तरीके से जैसे यह टेबल बने था ना यह वाले इस तरीके के टेबल शो करने है तो वो मैं करके दिखाती हूं राइट यहाँ पर लिखो टेबल बनाने के लिए एक तो marks obtained marks obtained जो y-axis पर यहाँ पर दिया है जो x-axis पर marks obtained और यहाँ पर number of students यह है y-axis का और यह है x-axis ठीके अब देखो इस पर ग्राफ पर जो इन्होंने histogram बनाया ना वो उस पर focus करो 50 से 60 60 से 70 यह तरीके का लिखा है तो यही पहले हम marks obtained में लिख लेते हैं 50 से 60 60 से 70 70 से 80 80 से 90 और 90 से हो जाएगा 100 इतना होगे अब यहाँ पर ध्यान से देखो 50 से 60 के बीच में जो है number of student कितने है 4 यहाँ पर 4 है ना तो यहाँ पर लिख दो 4 और उसके पाद 60 से 70 का देखेंगे तो आपको मिलेगा यहाँ पर 4 से 8 मतलब एक जो centimeter है यहाँ पर एक unit जो इना ने 4 student का दिखा है तो मतलब 4 चार चार का गाप चल रहा है ना 4 से 8 हो गया 8 से 12 तो इस तरीके से इसके बीच में 4 रहेंगे तो यहाँ पर 60 से 70 है तो यहाँ पर 6 आया होगा तो 80 से 90 80 से 90 तो यह 12 के सामने है तो हमारा 12 हो जाएगा 90 से 100 तो यहाँ पर 4 है तो यहाँ पर 2 होगा तो यहाँ पर हमारा जो है यह हमने टेबल भी बना लिया आई होप आपको यह जो है चैप्टर लाइक 18 भी समझ में आएगो हाँ हलागे थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हुई होगी बीच में बहुती आवाज आई होगी पड़ोस में लड़ाई हो गई तो उसको एग्नौर करना छोट छोटी सीजे होती रहती है ऐसे बड़े बड़े शरू में वीडियो अगर आपको समझ में आया होगा तो उसको लाइक करना और शेयर करना है सब्सक्राइब जरूर करना अगर आपने हां तक देखा है तो और कोई भी प्रॉब्म होगी तो प्लीज उसको कॉमेंट करना तब तक के लिए बाई लाइक शेयर और सब्सक्राइब